हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। तो आज बात करेंगे अभी लाइव मार्केट में infosys क्या कर सकता है, क्योंकि infosys में लगभग दस रुपए की गिरावट चल रही है यहाँ पे। तो कुछ लोग अभी जो कि परेशान होंगे इसमें, तो मैंने सोचा इसमें जो है इसकी एनालिसिस कर दो। देखो यही है इसका एनालिसिस, ये जो है ये ट्रेंड लाइन और ये सपोर्ट, ये नीचे सपोर्ट, इस ये स्टॉप लॉस का सपोर्ट है 1504 पे, लेकिन एक्चुअल इसका सपोर्ट यही है, ये जो बनता है 1520 रुपए का, ठीक। ये सपोर्ट अगर ब्रेक किया तो स्टॉप लॉस यहाँ रखेंगे, और अगर स्टॉप लॉस ब्रेक किया तो फिर नीचे आएगा, लेकिन ऐसा लगता नहीं है नीचे आएगा। हालांकि निफ्टी ऊपर गया और फिर नीचे भी आ गया, इसमें कोई मोमेंटम नहीं हुआ, ये गिरा हुआ है, लेकिन टेंशन की बात नहीं है। ये जो मार्केट में infosys अभी चल रहा है ये कंसोलिडेट कर रहा है, रेंज बाउंड है, ठीक है। तो यहाँ पे आया, फिर नीचे गया, फिर यहाँ आया, फिर, फिर हो सकता है इस तरीके से ब्रेकआउट करे, डब्लू पैटर्न बनाने की कोशिश करे, ठीक। W pattern in the sense कि देखो ये गया, ये ऐसे गया, फिर ऐसे गया, फिर ऐसे गया, और फिर यहाँ से ऐसे निकलना चाहिए, ठीक है। तो अगर ये यहाँ से निकल गया ऊपर, ये ट्रेंड लाइन को ब्रेक कर दिया है तो बहुत बढ़िया मोमेंटम देगा। अगर इसको ब्रेक नहीं किया और नीचे का सपोर्ट ब्रेक नहीं किया तो थोड़े टाइम के लिए क्या कर सकता है, ये यहाँ से कंसोलिडेटेड कर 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 के फिर ये या तो ब्रेक करेगा तो ब्रेक डाउन देगा। और इसका जो कि फोर्टीन्थ को, ये देख रहे हैं ना, 14 जनवरी को यहाँ पे रिजल्ट आना है, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा कि इस समय इसका जो रिजल्ट आने वाला है वो किस तरीके का हो सकता है, ठीक है। और इसका एक फोरकास्ट लेवल देख लेते हैं, मतलब फोरकास्ट मतलब ये होता है कि इसका जो रिजल्ट आएगा वो किस तरीके का हो सकता है। तो देखें नीचे देखो, सरप्राइजली माइनस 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 आया, ठीक है। इस बार इसका एस्टिमेट क्या 14.92, पिछली बार क्या था 14.99 था, एस्टिमेट 15.03 था, आया था 14.99, और इस बार एस्टिमेट 14.92 है। देखो क्या आता है एस्टिमेट, लेकिन मुझे लगता है कि यहाँ से ब्रेक करके ऊपर जाएगा, रिजल्ट आने से पहले पहले इसमें बुलिश मोमेंटम आना चाहिए, क्योंकि यही एक स्टॉक ऐसा है जो 52 वीक हाई नहीं तोड़ा है और अभी ये अंडर परफॉर्म कर रहा है, ठीक। तो अगर वीडियो पे नया है तो प्लीज़ लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है। फिर ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियो के लिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि जब भी अपलोड करो नोटिफिकेशन मिलता रहे आपको। Thank you so much guys, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।